And welcome to all the members of this family my versatile corner. और आज इस चैनल पे हम बात करने वाले हैं LG fully automatic front load washing machine को mobile से चलाने की। जी हाँ, हमें कुछ खास काम नहीं करना है और हम कहीं कहीं भी हम दूर बैठकर wifi से, सिर्फ wifi से हम मशीन को ऑपरेट कर सकते हैं। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। अच्छा, पहले एक चीज़ और, आप में से बहुत सारे व्यूअर्स ने कमेंट किया हुआ है कि मेरे जो वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको नहीं मिल रहे हैं। देखिए, उसका रीज़न ये है कि मैंने एनालिटिक्स चेक किया, उसमें पता लगा 40% व्यूअर्स ने जो नोटिफिकेशंस ऑन नहीं कर रखे हैं, तो आपको वो करना रहेगा। इसके लिए सबसे पहले आप यूट्यूब पे जाइए, यहाँ टाइप किए my versatile corner, और यहाँ टाइप करने के बाद आपको जो ऊपर नज़र आ रहा है यहाँ मेरा चैनल का नाम, वहाँ ये रेड में जो सब्सक्राइब लिखा हुआ है वहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए, क्लिक करते ही साइड में बेल आइकन नज़र आ रहा है, उसे भी क्लिक कर दीजिए और ऑल पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आपको मेरे वीडियोस के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। चलिए तो बिना देरी के अपने टॉपिक पे आ जाते हैं। हमें चलाना है मशीन को mobile से। इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी पार्ट है कि हमारे mobile का जो कनेक्शन है वो wifi से होना ज़रूरी है। आपको mobile डाटा ऑफ़ कर देना है अपना, मैंने ऑफ़ किया हुआ है। wifi ऑन रखना है और फिर प्ले स्टोर पे जाना है। यहाँ से आपको इंस्टॉल करना है LG thinQ। ये देखिए, मैंने इसे पहले से इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए यहाँ पर ओपन दिख रहा है। आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए पहले, उसके बाद अपनी मेन स्क्रीन, उसके बाद मेन स्क्रीन पे चले जाइए, या आप इसको यहीं से भी ओपन कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर तीन ऑप्शन अपने को नज़र आ रहे हैं, sign in with LG, sign in with Google, sign in with Facebook. आप तीनों में से कोई सा भी ऑप्शन ऑप्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ ऑप्ट कर रही हूँ साइन इन विद गूगल। यहाँ लिखा आ रहा है choose an account to continue to LG thinQ। मैंने अपना अकाउंट चूज़ किया है गूगल वाला।
यहाँ देखिए ऊपर लिखा आ रहा है टर्म्स एंड प्राइवेसी, उसमें फर्स्ट ऑप्शन है एक्सेप्ट ऑल, आप उसे क्लिक कर दीजिए और सारे पॉइंट्स जो हैं वो ग्रीन हो जाएंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक कीजिए। देखिए यहाँ आपने जो मेल आईडी जिससे लॉगिन किया है वो आपको मेल आईडी नज़र आ रही है और यहाँ पर दो ऑप्शन है, पासवर्ड एंड री एंटर पासवर्ड। यहाँ पासवर्ड आपको मेल आईडी का एंटर नहीं करना है, जो आप नया पासवर्ड बनाना चाहते हैं LG अकाउंट के लिए वो बनाना है। तो यहाँ एंटर कर देते हैं पासवर्ड। जो आपने पासवर्ड बनाया है वही आपको यहाँ पर री एंटर करना है और ओके पे क्लिक करना है। देखिए यहाँ मैसेज आ चुका है, your social account and LG email account are now connected. मतलब हमारा अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। ओके पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए इतनी प्रोसेसिंग के बाद यहाँ लिखा आ रहा है एंटर योर निक नेम। यहाँ आपका वही नाम जो आपने मेल आईडी के साथ कनेक्ट किया था वही शो होता है। अगर आप चाहें तो इसे चेंज भी कर सकते हैं और नहीं करना है तो आप डन पे क्लिक कर दीजिए। अब देखिए यहाँ लिखा आ रहा है connect your device for smarter living, add a device. यहाँ पर अभी कोई भी डिवाइस एडेड नहीं है। ऐड अ डिवाइस के नीचे आपको नाम लिखा नज़र आ रहा है। अब यहाँ हम जाते हैं ऐड अ डिवाइस पे। अब देखिए यहाँ पर दो ऑप्शन दे रहा है, स्कैन क्यूआर और दूसरा है सेलेक्ट डिवाइस। हम जाते हैं सेलेक्ट डिवाइस पे। आप अगर क्यूआर स्कैन करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, उससे भी कनेक्ट हो जाएगा। मैं आपको बता रही हूँ सेलेक्ट डिवाइस से। देखिए make sure power cord is plugged in before starting. ये मैसेज है आपका मेन पावर बटन ऑन रखने के लिए और मशीन का जो पावर बटन है वो ऑन रखने के लिए। देखिए आपको मशीन के बैक साइड में दिख रहा होगा ब्लैक कलर का टी है, वहाँ स्विच ऑन है। और अभी हमें क्या करना है, जो मशीन का पावर बटन है वो ऑन कर देना है। ध्यान रखिए जब तक मशीन ऑन नहीं होगी, जब तक हम पावर बटन ऑन नहीं करेंगे तब तक ये कनेक्ट नहीं हो पाएगा डिवाइस आपका। ये हमने ऑन कर दिया है तो अब नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। ऊपर देखिए एक परसेंटेज दे रहे हैं आपको। ना अब आ रहा है सेलेक्ट डिवाइस टू ऐड। यहाँ हमें देखिए अप्लायंस में सेलेक्ट मैनुअली में लिखा हुआ है, वॉशर्स, ड्रायर्स, स्टाइलर्स, बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं। आपको क्लिक करना है वॉशर्स पे, उसके बाद आपको क्लिक करना है फ्रंट लोड वॉशर पे।
प्रोसेसिंग में थोड़ा सा टाइम लगता है। देखिए यहाँ जब आप इसको, जब प्रोसेसिंग हो जाएगी, यहाँ लिखा आ रहा है select a wifi network from the list to connect front load washer. मुझे जो यहाँ गिवन है उसी पे, उसी से कनेक्ट करना है। आप चाहें तो ये अपना wifi का जो नेटवर्क है वो अपना, अगर कुछ और यूज़ कर रहे हैं तो वो एंटर कीजिए। मेरा यहाँ wifi नेटवर्क का नाम आ चुका है। मुझे यहाँ अपने wifi कनेक्शन का पासवर्ड एंटर करना है। पासवर्ड एंटर करने के बाद कनेक्ट पे क्लिक कीजिए। अब देखिए यहाँ लिखा आ रहा है turn on the front load washer and press and hold the button marked WiFi for three seconds. WiFi का स्विच जो है वो आपको देखना है आपके मशीन पर, ये कहाँ लिखा हुआ है। देखिए यहाँ डिले एंड लिखा हुआ आ रहा है। डिले एंड के जस्ट नीचे लिखा हुआ है छोटा सा wifi. इसे आपको थ्री सेकेंड्स के लिए प्रेस करना है। देखिए प्रेस करने के बाद एक बीप के साथ wifi का साइन रिफ्लेक्ट होने लगा है। अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक, नेक्स्ट पे क्लिक करना है। लिखा आ रहा है कनेक्टिंग डिवाइस। देखिए mobile को पास ही रखना है आपको मशीन के, तब कनेक्ट हो पाएगा ये। पहले कनेक्शन सक्सेसफुल लिखा आ चुका है। देखिए लिखा आ रहा है keep your smartphone close to the front load washer. Now देखिए स्क्रीन पे लिखा आ रहा है device connected, congrats, your device has been successfully added. हमारा डिवाइस यहाँ ऐड हो चुका है। आप देखिएगा मशीन पर लगातार वो जो wifi का आइकन है वो ब्लिंक कर रहा है और अब स्टेबल हो चुका है। स्टेबल क्यों हुआ है? क्योंकि अब ये कनेक्ट हो चुका है। देखिए निकनेम आ रहा है अपना, अगर आप चाहें तो यहाँ से एडिट कर सकते हैं, अगर आप चाहें तो ना भी करें, कोई ज़रूरी नहीं है। मैं यहाँ सेम नाम रख रही हूँ और फिर हम आ जाते हैं गो टू होम पर। देखिए हमारी मेन स्क्रीन पे यहाँ चेंज आ चुका है। जहाँ पहले ऐड अ डिवाइस आ रहा था वो तो है ही, क्योंकि हम इससे और भी कनेक्ट कर सकते हैं, और भी डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हैं। बट यहाँ जहाँ हमारा अकाउंट नेम है वहाँ पर फ्रंट लोड वॉशर लिखा हुआ आ रहा है, नीचे स्टैंड बाय लिखा आ रहा है। तो यहाँ हमने देखा यहाँ हमारा डिवाइस कनेक्ट हो चुका है। अब इसके आगे हमें सीखना है कि अब इसमें वॉश प्रोग्राम कैसे ऑन होगा, हम कैसे पूरे जो फंक्शन है वो यूज़ कर पाएंगे। देखिए ये एक ही वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा अगर मैं आपको एक ही वीडियो में सब कुछ बताऊंगी तो।
हम ये सारी चीज़ें, कौन सा प्रोग्राम कैसे सेलेक्ट करना है, टेम्परेचर कैसे सेट करना है, Spin कैसे करना है, ये सब मैं आपको बता रही हूँ नेक्स्ट वीडियो में, Part2 में। ये था हमारा पार्ट 1, जहाँ हमने इसको कनेक्ट करना सीख लिया है। आशा है आपको पूरी डिटेल्स बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। और फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके इजीली पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करती हूँ, ये आप सब जानते हैं। तो please stay tuned, stay connected. मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।